हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम direct और indirect speech के बारे में पढ़ेंगे। अब ये direct और indirect speech होती क्या है, सबसे पहले हम इसे समझते हैं। हर एक सेंटेंस को कहने के दो तरीके होते हैं। एक सेंटेंस होता है जैसे कि मैं आपको पढ़कर सुनाती हूँ, Mukul said the sun sets in the west. तो इसमें क्या है, जब हम कहने वाले के स्टेटमेंट को एज इट इज़ लिखते हैं, जैसे मुकुल ने कहा, ये क्या हो गया, रिपोर्टिंग वर्ब। नेक्स्ट सेंटेंस हो गया रिपोर्टेड स्पीच, ये रिपोर्टिंग स्पीच, ये रिपोर्टेड स्पीच कि क्या बोला, the sun sets in the west. तो मुकुल ने जो बोला उसके ओरिजिनल शब्दों में जब हम कोई सेंटेंस लिखते हैं उसको हम direct speech बोलते हैं। जिस सेंटेंस में रिपोर्टिंग स्पीच मतलब जो कहने वाला है उसने जो अपनी स्पीच कही है, रिपोर्टेड स्पीच जो इन्वर्टेड कॉमास के अंदर होती है, वो कहने वाले के शब्दों में ही लिखी है, उस सेंटेंस को हम direct speech बोलते हैं। और जो सेंटेंस में रिपोर्टिंग वर्ब अपने शब्दों में रिपोर्टेड स्पीच बोलता है उसको हम indirect speech बोलते हैं। जैसे Mukul said that the sun sets in the west, तो इसमें हम क्या करते हैं, कॉमास को हटा देते हैं, एक सेंटेंस बन जाता है और कॉमास की जगह पर दैट लिखते हैं और अंदर के सेंटेंस को रिपोर्टिंग जो होता है, जो बोलने वाला होता है, उसके शब्दों में लिखा जाता है। तो इसको हम indirect speech बोलते हैं। तो हमने क्या समझा कि direct speech होती है जब कहने वाला अपनी बात को स्पीकर के शब्दों में लिखता है, मतलब कि जो बोलने जिस जिसने उससे बात बताई उसने जिन शब्दों में बोला वही एग्जैक्टली सेम शब्द वो यूज़ करता है। और indirect speech क्या होती है, जब वो अपनी बात दूसरे की बात बताने के लिए अपने शब्दों में वो बात बताता है। अब हम कुछ direct indirect speech के बारे में कुछ एग्जाम्पल्स की सहायता से समझते हैं। जैसे first example, the teacher said honesty is the best policy. अब हम जो बाहर वाला वर्ड है, जो रिपोर्टिंग वर्ड, रिपोर्टिंग सेंटेंस है, टीचर सेड, उसको हम अंदर के सेंटेंस के हिसाब से चेंज करते हैं indirect speech बनाने के लिए। जैसे अंदर का सेंटेंस इसमें असर्टिव मतलब सिंपल अफर्मेटिव सेंटेंस है, सिंपल पॉजिटिव सेंटेंस है कि honesty is the best policy. एक ये अफर्मेटिव या पॉजिटिव या असर्टिव कुछ भी कह सकते हैं इस सेंटेंस को। तो अब हम इसका indirect बनाने के लिए क्या करेंगे, टीचर सेड, ये पार्ट हम एज इट इज़ रखेंगे, फिर हम लिखेंगे दैट। जब इन्वर्टेड कॉमास, इन इन्वर्टेड कॉमास की जगह पर हम दैट लिखेंगे और फिर अंदर का सेंटेंस एज इट इज़ लिख देंगे, क्योंकि ये असर्टिव है तो हम यहाँ पे सेड ही लिखेंगे। Teacher said that honesty is the best policy. हम यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि जो इन्वर्टेड कॉमा के बाद वाले वर्ड का लेटर है एच, स्टार्टिंग लेटर, उसको हम स्मॉल में लिख देते हैं जब हम indirect speech में लिखते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल में हम देखते हैं राजन सेड टू मी, ये direct speech का सेंटेंस है, have you seen the Taj. तो ये अंदर का सेंटेंस क्या है, एक क्वेश्चन है। जब अंदर का सेंटेंस रिपोर्टिंग स्पीच जो रिपोर्टेड स्पीच जो होती है वो एक क्वेश्चन होती है, तब हम उसका indirect speech बनाने के लिए क्या लिखते हैं, राजन आस्क्ड मी। जब क्वेश्चन क्या होता है, पूछा जाता है, तो सेड टू की जगह हम क्या कर देंगे, आस्क्ड मी। ये ध्यान रखते हैं, जब अंदर का सेंटेंस क्वेश्चन में होता है तब हम आस्क्ड कर देते हैं। Rajan asked me whether I had seen the Taj, कि क्या मैंने ताज देखा है। नेक्स्ट एग्जाम्पल में हम देखते हैं कि रिपोर्टेड स्पीच जो है वो एक एक्सक्लेमेशन है। रिपोर्टेड स्पीच मतलब अंदर का सेंटेंस, इन्वर्टेड कॉमास के अंदर का सेंटेंस, एक्सक्लेमेशन है। How cold it is today, और ये एक्सक्लेमेशन मार्क बोलते हैं। तो जब अंदर का सेंटेंस एक्सक्लेमेशन होता है तब हम गौरव एक्सक्लेम्ड वर्ड का यूज करते हैं, सेड टू की या आस्क्ड की जगह एक्सक्लेम्ड, और इन्वर्टेड कॉमास की जगह दैट यूज करते हैं, दैट। और प्रेजेंट टेंस को हम पास्ट में चेंज कर देते हैं, that it was very cold that day. Today का दैट डे हो जाता है जब हम indirect speech बनाते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस हम देखते हैं, the king said everybody must help each other. अब इसमें ये जो रिपोर्टेड स्पीच है, जो इन्वर्टेड कॉमास के अंदर वाले सेंटेंस है, स्पीच है, ये क्या है, एक ऑर्डर बता रही है। ऑर्डर मतलब ऑर्डर दिया जा रहा है किसी को, राजा ने ऑर्डर दिया। तब हम इसका indirect speech बनाने के लिए हम क्या लिखेंगे, द किंग ऑर्डर्ड, या हम लिख सकते हैं the king gave an order that everybody must help each other. अंदर का सेंटेंस हम वैसा का वैसा ही लिखेंगे, सिर्फ दैट लिखेंगे। इस तरह से हम अलग-अलग सेंटेंस में रिपोर्टेड स्पीच को देखकर indirect speech में चेंजेस करते हैं। तो हमें अब कौन-कौन सी बातें ध्यान रखने के लिए हो गई कि जब हम direct speech से indirect speech बनाते हैं तो हमें इन्वर्टेड कॉमास की जगह पर दैट वर्ड यूज़ करते हैं, और जब हम indirect speech बनाते हैं तो दैट के बाद हम स्मॉल लेटर्स में ही रिपोर्टेड स्पीच को लिखना स्टार्ट करते हैं, जो इन्वर्टेड कॉमास के अंदर लिखी होती है। तो ये दो बातें हमें indirect speech बनाने के समय ध्यान में रखनी चाहिए। अब हम कुछ और एग्जाम्पल्स की सहायता से इसको समझते हैं। फर्स्ट सेंटेंस हम पढ़ते हैं, रश्मि आई लव पोटैटोज। तो हम इसको क्या बोलेंगे? अब हम इसका indirect speech बनाएंगे। रश्मि सेड दैट शी। अब हमें अंदर का सेंटेंस देखना है कि आई लव पोटैटो पोटैटोज, तो ये क्या है? ये प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस है। तो अब हम इसको किस में बनाते हैं? पास्ट में चेंज करते हैं। direct speech बनाने के समय हमें रिपोर्टेड स्पीच के टेंस के हिसाब से अंदर का सेंटेंस चेंज करना होता है। जैसे आई लव पोटैटोज, ये प्रेजेंट टेंस है, तो इसको हम पास्ट में चेंज करेंगे। तो हम क्या लिखेंगे? Loved, that she loved potatoes. Next में कंचन आई वेंट स्विमिंग। अब हम इसको क्या लिखेंगे? कंचन सेड दैट शी, अब ये कौन सा टेंस है? पास्ट इंडेफिनिट टेंस है। इसको हम किस में चेंज करते हैं? पास्ट परफेक्ट टेंस में, दैट जैसे कि had gone, that she had gone swimming. Next sentence में सुधीर क्या कह रहा है? I will E I will eat rotis for dinner. तो ये कौन सा सेंटेंस हो गया? सिंपल फ्यूचर टेंस हो गया। इसको हम क्या लिखेंगे? Sudhir said that she would eat rotis for dinner. तो इस तरह से हम अलग-अलग direct speech में इन्वर्टेड कॉमास के अंदर लिखे हुए सेंटेंस का टेंस देखकर indirect speech के टेंस को चेंज करते हैं। अब हम कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं। अब हमें इसमें आइडेंटिफाई करना है कि direct और indirect speech कौन सा है। First sentence, Drishti said we should take care of our pets. अब इसमें हम कैसे पहचानेंगे? क्योंकि ये इन्वर्टेड कॉमा से के अंदर सेंटेंस लिखा है और रिपोर्टेड स्पीच एग्जैक्टली वही वर्ड लिखे हुए हैं जो स्पीकर ने बोले, तो ये हो गया हमारा direct speech का एग्जाम्पल। अब next sentence, Drishti said that we should take care of our pets. तो इसमें क्या है? दैट यूज़ किया हमने, इन्वर्टेड कॉमास हटाकर दैट लिखा और अंदर का सेंटेंस स्मॉल लेटर से स्टार्ट किया। तो ये हमारा एग्जाम्पल है indirect speech का। नेक्स्ट सेंटेंस में हम पढ़ते हैं father said it is good to be honest. तो ये सेंटेंस क्या हो गया? Direct. Next, father said that it was good to be honest, ये हो गया indirect.
Teacher said that the sun is larger than the earth. इसमें क्या है? इसमें दैट लिखा है, तो ये कौन सा सेंटेंस हो गया? indirect. टीचर सेड, और फिर इन्वर्टेड कॉमास में लिखा है सेंटेंस, तो ये कौन सा हो गया? direct. इस तरह से हम सेंटेंस को पहचानते हैं कि ये direct speech है या indirect speech है। अब हम कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। द, अब हमें इन सेंटेंस को दोबारा indirect speech में लिखना है। ये direct speech के कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं। The proverb says look before you leap. तो अब हम क्या लिखेंगे? The proverb says that, inverted commas हटा करके हम क्या लिखेंगे? That. Look before you leap, L small लिखेंगे और फुल स्टॉप लगाएंगे। तो इस तरह से हम इस सेंटेंस को indirect speech में चेंज करेंगे। नेक्स्ट सेंटेंस हम देखते हैं। Father said that it rained heavily in the monsoons. हम रेन्स को रेन्ड में चेंज कर देंगे, पास्ट टेंस में चेंज कर देंगे। It rained heavily in the monsoons. तो इस तरह से हम प्रेजेंट टेंस को पास्ट में चेंज कर कर और दैट यूज कर कर इसका indirect speech बनाएंगे। नेक्स्ट एक और एग्जाम्पल देखते हैं। Ravi said he is a pilot. तो अब हम क्या लिखेंगे? Ravi said that he was a pilot. Is की जगह पर हम वाज यूज करेंगे क्योंकि प्रेजेंट टेंस को हम पास्ट में चेंज कर देते हैं जब हम indirect speech बनाते हैं। तो इस तरह से हम सेंटेंस स्पीच से indirect speech में चेंज करते हैं। अब हम कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। My teacher said everybody should come to school on time. अब हम इसमें क्या लिखना है? indirect speech बनाएंगे तो क्या लिखेंगे? My teacher said that everybody should come to school on time. Inverted commas हटा देंगे और एवरीबडी का ई स्मॉल लिखेंगे। इस तरह से हम इसका indirect speech बनाएंगे। Next sentence, I Lee said I like gardening. अब हम इसका indirect speech बनाते समय क्या लिखेंगे? Lee said that she liked gardening. तो इस तरह से हम सेंटेंस को direct से indirect speech में चेंज करते हैं। तो I think कुछ समझ में आया होगा किस तरह से direct और indirect speech में हम चेंज करते हैं और direct और indirect speech क्या होती हैं। ये था direct और indirect speech के बारे में।